लगाया और कहा है कि ये रहा सूची। राहुल गांधी ने यह भी कहा कि ओमिक्रॉन ओमिक्रॉन के डर से बीच टी, टीके की रणनीति के बारे में स्पष्ट रूप से सोचना महत्वपूर्ण है।
देखिए, भारत सरकार का जो जवाब था, जो मृत किसान हैं, आंदोलनकारी किसान जिनकी मृत्यु हुई है, उनको कंपनसेशन देने के बारे में, वो जवाब कहीं से गले के नीचे उतर ही नहीं सकता है। सरकार कह रही है कि हमारे पास कोई रिकॉर्ड नहीं है, जबकि दूसरी ओर पंजाब की सरकार ने, जिसका कोई भूमिका उस आंदोलन में नहीं है, उसने 403 मृतक किसानों को 5-5 लाख रुपया मुआवजा दिया। वही लिस्ट है। इसके अलावा कांग्रेस पार्टी का कहना है कि हमारे पास 100 लोगों का और लिस्ट है, और अखबारों में खबर छपी है। हर मौत के बाद मौत की खबर जो है अखबार में छपी है। आप उन खबरों के सहारे जो है आप आंकड़ा इकट्ठा कर सकते हैं। तो असली बात तो यह है कि आप मुआवजा नहीं देना चाहते हैं, सीधे कहिए कि मुआवजा नहीं देंगे, हम मौत के लिए जवाबदेह नहीं हैं। लेकिन ये कहना ये तो बेमतलब की बात है। और जहाँ तक टीका टीका का सवाल है तो ये तीसरा दौर लगता है कि ये जो नया वेरिएंट आया है उसके साथ शुरू हो गया है। कर्नाटक में दो दो लोग जो है इसके माने हमारे देश में उसका आगमन हो गया है। अब देखिए इसका किस तरह से प्रभाव पड़ता है।
अभिनेत्री Kangana रनौत की कार को किसानों ने रोपड़ के पास रोक दिया। वो इस बात का विरोध कर रहे थे कि Kangana रनौत द्वारा किसानों पर की गई टिप्पणी को लेकर के वो विरोध कर रहे थे। इस पर Kangana रनौत ने कहा कि अगर पुलिसकर्मी वहां मौजूद नहीं होते तो लिंचिंग होती, इन लोगों पर शर्म आती है।
देखिए, हमने भी उस वीडियो को देखा है और Kangana रनौत जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा बोलने की आदत है उनकी, और इसी आदत के चलते वो परेशानी झेली।